हेलो दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज हम बात करेंगे फिल्म hera pheri की कुछ अनसुनी बातों के बारे में। मेरा नाम है आशीष कुमार और आप देख रहे हैं filmioffice में फिल्म hera pheri के अननोन फैक्ट्स। दोस्तों, फिल्म hera pheri सन 2000 में प्रियदर्शन द्वारा निर्देशित टॉप कॉमेडी फिल्म है, जिसमें लीड रोल में अक्षय कुमार, सुनील शेट्टी, परेश रावल और तब्बू हैं, जिसकी कहानी मलयालम फिल्म रामजी राव स्पीकिंग से ली गई है। तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज के दिलचस्प फैक्ट। नंबर एक, सुनील शेट्टी यानी श्याम का किरदार पहले संजय दत्त निभाने वाले थे, लेकिन उस समय संजय दत्त को रोज़ाना कोर्ट जाना पड़ता था, इसलिए वो इस फिल्म से हट गए और उन्होंने मेकर्स को सुनील शेट्टी का नाम सुझाया। फैक्ट नंबर दो, फिल्म की एक्ट्रेस का किरदार तब्बू से पहले करिश्मा कपूर को ऑफर हुआ, लेकिन उन्होंने इस फिल्म को करने से मना कर दिया। इसके पश्चात ममता कुलकर्णी को भी ये रोल ऑफर हुआ, लेकिन उनसे भी कुछ खास बात जमी नहीं। अंत में तब्बू को लीड एक्ट्रेस के तौर पर लिया गया। फैक्ट नंबर तीन, परेश रावल यानी बाबूराव गणपतराव आपटे का किरदार बॉलीवुड का एक आइकॉनिक कैरेक्टर बनकर रह गया। फैक्ट नंबर चार, फिल्म hera pheri में रवीना टंडन को पहले आइटम सॉन्ग में आइटम गर्ल के लिए साइन किया गया था, किंतु बाद में उन्हें हटाकर नम्रता शिरोडकर को लिया गया था। फैक्ट नंबर पाँच, film Hera Pheri Malayalam film जो कि उन्नीस सौ नवासी में आई थी, रामजी राव स्पीकिंग का ऑफिशियल हिंदी रीमेक था। फैक्ट नंबर छः, ये फिल्म अक्षय कुमार और सुनील शेट्टी और परेश रावल की डायरेक्टर प्रियदर्शन के साथ बनी ये पहली फिल्म थी, किंतु इसके बाद तीनों ने मिलकर अन्य बहुत सी फिल्में की। फैक्ट नंबर सात, ये फिल्म अक्षय कुमार की दूसरी कॉमेडी फिल्म थी। इससे पहले अक्षय कुमार की मिस्टर एंड मिसेज खिलाड़ी उन्नीस सौ सत्तानवे में आ चुकी थी। फैक्ट नंबर आठ, फिल्म hera pheri को शुरुआती दिनों में बिल्कुल भी अच्छा रिस्पांस नहीं मिला, पर बाद में इस फिल्म को वर्ड ऑफ माउथ में अच्छा रिस्पांस मिला और फिर इस फिल्म ने रफ्तार पकड़ी। तब तक फिल्म के कई शोज हट चुके थे। तो यही थे फिल्म hera pheri से जुड़े अननोन फैक्ट्स। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और ऐसी ये अन्य नई नई वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना।